हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने motorola Edge 20 Android mobile phone में आप जो है swipe fingerprint for notification setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, और इस swipe fingerprint for notification setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम का ही ऑप्शन मिलेगा, सिस्टम पर सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम के इस पेज में आपको जेस्चर का ही ऑप्शन मिलेगा, जेस्चर पे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में स्वाइप fingerprint फॉर notification का ही ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको स्वाइप fingerprint फॉर notification के इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको एक बटन मिलता है, इस बटन को सिलेक्ट करेंगे तो ये सेटिंग आपकी इनेबल हो जाएगी, यानी कि ऑन हो जाएगी, ठीक है। अभी सेटिंग जो इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन के बैक साइड पे fingerprint सेंसर होता है, ठीक है। fingerprint सेंसर पे आपको जो है उंगली से, किसी भी उंगली से आपको जो है ऊपर से नीचे की साइड में इस तरीके से ड्रैग करना है, स्लाइड करना है उंगली को, ठीक है। तो इससे होगा क्या, ये आप देखिए जरा, मैं fingerprint सेंसर पे फिंगर को स्लाइड करता हूँ तो इससे होता क्या है कि हमारा notification panel ओपन हो जाता है इस तरीके से, आप देख सकते हैं। और आप fingerprint सेंसर पे नीचे से ऊपर की साइड में स्लाइड करेंगे तो आपका notification panel क्लोज हो जाता है इस तरीके से, ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो ये swipe fingerprint for notification setting जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। ये आपके Motorola Edge 20 Android mobile phone में इस तरीके से काम करेगी। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का आपको जो है सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है स्वाइप fingerprint फॉर notification, ठीक है। स्वाइप fingerprint फॉर notification आप यहाँ पर जो है टाइप कीजिए इस तरीके से, तो आपको जो है नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। ये वाला स्वाइप fingerprint फॉर notification का, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्ट, डायरेक्ट जो है इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करके दिखाता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का।